हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो फ्रेंड्स? आज मैं आपको PicsArt एप्लीकेशन के द्वारा इस स्टेप से high level concept photo editing और सिनेमेटिक photo editing kaise kare हैं वो सिखाने जा रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, अब photo editing को स्टार्ट करते हैं। PicsArt एप्लीकेशन को डाउनलोड कर देना और मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक से सारे मुझे सबसे पहले डाउनलोड कर देना है। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड का सिलेक्शन कर देना है। इसके बाद आपको क्या कर देना है, बैकग्राउंड लेयर आपको मिलने के बाद यहाँ पे बॉटम लेयर आपको मिल जाएगा। यहाँ पे ऑल फोटो वाला ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे जाना और आपको अपनी गैलरी में से खुद का फ़ोटो ले लेना है। यहाँ पे मैंने मॉडल जेपीजी का यूज़ किया, आप अपना खुद का फ़ोटो भी कुछ इसी स्टाइल का ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने एक फ़ोटो ले लिया। फ़ोटो के अंदर यदि एक्स्ट्रा बैकग्राउंड आ जाए तो आपको क्या कर देना है, यहाँ पे बॉटम में एक कटआउट वाले का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली चले जाना है। यहाँ पे पहले वाला जो ऑप्शन रहेगा टैब पर्सन वाला फ्रेंड्स, वो आपको सेलेक्ट कर देना है। ऑटोमेटिक आपका बैकग्राउंड यहाँ पे इरेज हो जाएगा। इसी फोटो को यहाँ पे थोड़ा बहुत स्ट्रेच कर देना। स्ट्रेच होने के बाद आपको यहाँ पे बोनेट के ऊपर यहाँ पे इस इमेज को रख देना है। तो फ्रेंड्स, इतना सब एडिटिंग होने के बाद फिर से क्या कर देना, ऑल फोटो पे जाना और यहाँ से आपको एक शेडो पीएनजी ले लेना है। शेडो पीएनजी को लेने के बाद फ्रेंड्स, यही फोटो को आपको क्या कर देना है, यहाँ से आपको रोटेट कर देना और जो बंदा यहाँ पे बैठा है इसके नीचे यहाँ पे सेट कर देना है। एक शेडो इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। फिर से ऑल फोटो पे जाना, ऑल फोटो
द एडिटर वाला यहाँ पे टेक्स्ट लेयर मिल जाएगा। यही इमेज को आपको क्या कर देना है, सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद इसी फोटो इमेज को सेलेक्ट होने के बाद फ्रेंड्स इसका बैकग्राउंड आ जाए तो आपको क्या कर देना है, यहाँ पे ब्लेंडिंग टूल पे चले जाना है। ब्लेंडिंग टूल में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे स्क्रीन कर देना है। इसका बैकग्राउंड ऑटोमेटिक यहाँ पे एडिट यानी इरेज हो जाएगा। यही फोटो को आपको थोड़ा बहुत स्ट्रेच कर देना और कार की जो फाटक है वहाँ पर आपको इस टेक्स्ट इमेज को यहाँ पे सेट कर देना है। फ्रेंड्स देख सकते हैं कि अच्छा सा फोटो इफेक्ट क्रिएट हो चुका है।
यहाँ पे।
यहाँ से आपको फिर से ऑल फोटो पे जाना और यहाँ से आपको क्या कर देना है, एक यहाँ पे, अ, सन वाला पीएनजी ले लेना है। इसी इमेज के ऊपर फ्रेंड्स आपको बैकग्राउंड आ जाए तो फिर से ब्लेंडिंग टूल पे जाना और इसे कर देना स्क्रीन। ये एक सिनेमेटिक इफेक्ट की तरह आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, सिनेमेटिक इफेक्ट क्रिएट हो चुका है। सारे फोटो को यहाँ पे एक्सपोर्ट कर देना है। फोटो के अंदर ग्लो इफेक्ट चाहिए तो इफेक्ट टूल में जाना, एफएक्स करना, एफएक्स में एचडीआर और इसके ब्लर और शार्प को थोड़ा बहुत कम कर देना है। फ्रेंड्स कैसे लगा photo editing कॉन्सेप्ट कमेंट करके जरूर बताना। चैनल पे यदि नए आए तो चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। Thank you friends.